Hello everyone, welcome to our channel fan fiction lovers. Guys, आज से मैं एक new fan fiction story Fallen Rose explain करने जा रही हूँ, जिसे हमारी राइटर Yizhan अंडरस्कोर वर्ल्ड, जो इनका वॉटपैड नेम है, उन्होंने ओरिजिनल ऑथर के कंसेंट से रीराइट किया है और हमेशा की तरह ही मैंने हमारी राइटर का कंसेंट ऑलरेडी ले लिया है। ये स्टोरी एक लव ट्रायंगल है और मुझे उम्मीद है आपको ये फ़ैन फिक्शन स्टोरी पसंद आएगी। तो इस स्टोरी के बारे में हम अभी ज़्यादा बात नहीं करेंगे, बल्कि हम धीरे धीरे इस फ़ैन फिक्शन स्टोरी को कंटिन्यू करते हुए एंजॉय करेंगे। तो फिर चलिए आज का एक्सप्लेनेशन हम शुरू करते हैं। श्याओजा अपने ऑफिस के लिए रेडी होते हुए अपनी लाइफ के बारे में सोच रहा था। आज फिर मंडे है जो बोरिंग होने वाला है और मैं पिछले एक साल से हर मंडे को उठने में लेट हो जाता हूँ। मैं वोंग ग्रुप में काम करता हूँ, जो चाइना की one of the biggest company है। वोंग ग्रुप की रेपुटेशन बिजनेस वर्ल्ड में बहुत अच्छी है, जो अपने कड़े डिसिप्लिन के लिए मानी जाती है, जहाँ एक भी गलती का मतलब काम से टाटा बाय बाय है। शीजे, क्या आपने मेरी घड़ी देखी? जान अपनी सिस्टर से तैयार होते हुए पूछता है। सोफे पर देखो और जल्दी जाओ, वरना तुम लेट हो जाओगे। जान की सिस्टर अपने कुछ पेपर रिपोर्ट्स को बनाते हुए बिना जान की तरफ देखे जवाब देती है। जान अपनी सिस्टर के साथ रहता है, जो बहुत ही कूल पर्सन है और जान से बहुत ज़्यादा प्यार करती है। अपने पेरेंट्स की डेथ के बाद से जान की बड़ी बहन ही जान का ख्याल और उसे प्रोटेक्ट करती आई है और वो ही अब जान की मॉम और डैड है। मैं जा रहा हूँ शीजे। जान ये कहकर फ़ौरन अपनी कार में बैठकर अपने ऑफिस के लिए जल्दी में निकल जाता है। ऑफिस पहुंचते ही जान को कोई पीछे से आवाज़ देता है और जब जान पलटकर देखता है तो वो आचिंग था, जो जान को सरप्राइज्ड लुक के साथ देख रहा था, जिसके लुक को जान समझ ही नहीं पा रहा था कि आचिंग उसे ऐसे क्यों देख रहा है। तभी अचानक से हाई क्लास ऑरा को कैरी किए हुए कुछ लोग उस तरफ बढ़ रहे थे जहां जान और आचिंग खड़े थे। वो सारे शायद प्राइवेट एलिवेटर की तरफ जा रहे थे, जो स्टाफ एलिवेटर के साथ था। तभी उनके बीच में से एक हैंडसम यंग मैन बाहर निकलकर सबसे आगे चलने लगता है, जिसके पीछे चार लोग उसे फॉलो कर रहे थे। उस इंसान का स्टाइल, ऑरा और क्लास देखकर जान को वो कोई डायरेक्टर या स्टेक होल्डर लग रहा था। तभी जान को अपने मैनेजर की बात याद आती है कि आज कंपनी का सीईओ आने वाला है, तो शायद ये कंपनी का सीईओ ही होगा। ये सोचकर जान मन ही मन में कहता है, वाह ये कितना कूल है।
सीईओ को देखकर सारे लोग जो भी उस वक्त लॉबी में थे अपना सिर झुकाकर बो करते हैं, जहां जान भी बो करता है। एलिवेटर से सिर्फ पाँच कदमों की दूरी पर रुककर सीईओ सबको रुकने का इशारा करके पलटकर जान की तरफ देखता है और जान अपना सिर उठाकर सीईओ की तरफ, और उन दोनों की नज़रें एक दूसरे से मिल जाती है, जिसकी वजह से जान मन में चीख पड़ता है, ओ गॉड, अब मैंने क्या गलती कर दी। ये सोचकर जान दोबारा अपना सिर बो करने के लिए झुका लेता है, लेकिन अगले ही पल उसे सीईओ अपने सामने खड़ा मिलता है, जिसे देखते ही जान की हार्ट बीट्स तेज़ हो जाती है और वो मन में सोचने लगता है, अब क्या हुआ, आप इस तरह मेरे सामने क्यों आ गए सर? गलत साइड है। यंग सीईओ की डीप वॉइस जान के कानों में पड़ती है, जिसे सुनते ही जान को अपनी पूरी बॉडी में एक चिलिंग सेंसेशन फील होती है। तभी जान मन में कहता है, एक मिनट, उल्टी साइड है, इसका क्या मतलब है? ये सोचकर जान अपना सिर उठाकर सीईओ की तरफ देखता है तो सीईओ फिर से कहता है, तुम्हारी स्लीव्स उल्टी है। क्या? जान मन में इस सवाल के साथ अपनी शर्ट की तरफ देखता है तो उसने उल्टी साइड से शर्ट पहन रखी थी। ये देखते ही जान का उस वक्त शर्म से मर जाने का मन कर रहा था और वो देख पा रहा था कि लॉबी में खड़े सारे लोग अपनी हंसी को दबाए खड़े थे, इंक्लूडिंग आचिंग। तभी अपनी सिचुएशन को समझते ही जान सीईओ के आगे जल्दी में बो करके वहां से भाग जाता है और मन में खुद को कोसता है, ओ श्याओ जा, सब खत्म हो गया। जान की स्पीड सीधे टॉयलेट में जाकर रुकती है और वो फौरन अपनी शर्ट को सीधा करके पहन लेता है और सोचता है कि उसे आज आना ही नहीं चाहिए था। वहीं दूसरी तरफ वोंग यीबो का एज अ सीईओ अपने फादर की कंपनी में आज पहला दिन था। यीबो एज में कम है पर उसके बिजनेस कैपेबिलिटी पर कोई शक नहीं कर सकता। जब से वो हाई स्कूल में था तब से उसके फादर यीबो को बिजनेस ट्रिप्स पर ले जाया करते थे। छोटी सी उम्र में ही वो बिजनेस वर्ल्ड के काफ़ी बड़े नामों को जानने लग गया था। आज लॉबी में एलिवेटर की तरफ जाते हुए उसकी नज़र वहाँ खड़े एक यंग मैन पर पड़ी, जो अपने फ्रेंड के साथ एक ब्यूटीफुल स्माइल के साथ बात कर रहा था। उस प्यारी सी स्माइल के साथ यीबो उसके क्यूट बनी टीथ भी देख पाया था। उसके वेट पिंक लिप्स और उन लिप्स के नीचे उसका ब्यूटी मार्क एक मोल भी, जो उस यंग मैन के चीयरफुल फेस को एक सेक्सी इंप्रेशन दे रहा था, जहां उसकी बड़ी बड़ी आंखें उसकी ब्यूटी को और ज़्यादा बढ़ा रहे थे। वो यंग मैन इन शॉर्ट बेहद ब्यूटीफुल दिख रहा था। यीबो ने जैसे ही उस ब्यूटीफुल मैन को क्रॉस किया तो उसका ध्यान उसकी शर्ट पर गया जो उसने उल्टी पहनी हुई थी। यही मौका पाकर यीबो ने उसके करीब जाने का सोचा और जान को उसकी उल्टी शर्ट के बारे में बताया।
यीबो तो बस जान की हेल्प करना चाहता था, पर जान एम्बेरस्ड होकर वहाँ से भाग गया, जिसकी हरकत से यीबो के चेहरे पर एक प्यारी सी स्माइल आ गई थी। वही लंच टाइम पर कैंटीन में आचिंग जान पर हंसे जा रहा था और जान सुबह के इंसिडेंट से एम्बेरस्ड सबसे अपना चेहरा छुपाया था, क्योंकि हर कोई जो भी जान के पास से गुजर रहा था वो जान को देखकर हंसे जा रहा था। आचिंग, मैं प्लास्टिक सर्जरी करवा लेना चाहता हूँ, जान टेबल में अपना मुंह छुपाए कहता है, जहां आचिंग हंसते हुए कहता है कि अब इसके लिए बहुत देर हो चुकी है। जिसके बाद आचिंग अपना फ़ोन निकालकर जी यी को कॉल करके उसके छोटे भाई के सिलीनेस को बताने के लिए जैसे ही नंबर डायल करता है, झान आचिंग से उसका फ़ोन छीन लेता है। तो आचिंग झान से अपना फ़ोन वापस छीनते हुए कहता है कि वो तो जी यी को मैसेज ऑलरेडी सेंड कर चुका है। दरअसल आचिंग बहुत लंबे समय से झान की बहन जी यी को पसंद करता है, पर जी यी के कोल्ड बिहेवियर की वजह से उसके सामने अपना प्यार कन्फेस करने से डरता है, लेकिन हर रोज़ उससे बात करने का कोई ना कोई मौका ज़रूर ढूंढ लेता है। और आज तो आचिंग को जी यी से बात करने का बहुत अच्छा बहाना मिला था। तभी झान इरिटेट होते हुए आचिंग के शोल्डर पर मारते हुए कहता है कि वो कितना बुरा दोस्त है और वो उसे और कब तक टीज करने वाला है, जिस पर आचिंग सिर्फ हंसता रहता है। और दोनों दोस्त इसी तरह अपना लंच पूरा करके अपने काम पर वापस चले जाते हैं। वहीं आफ्टरनून में जान का मैनेजर अपने डिवीजन में आकर सबको बताता है कि उनके डिवीजन की तरफ से जान का प्रपोजल कंपनी ने सिलेक्ट कर लिया है और उनके अलावा एक दूसरे डिवीजन का प्रपोजल भी सिलेक्ट हुआ है, इसलिए as a reward mister Wong ने दोनों डिवीजन्स के सारे एम्प्लॉयज़ को डिनर ट्रीट पर इनवाइट किया है, जहां कंपनी के सीईओ मिस्टर वोंग भी आएंगे। यीबो का जिक्र सुनते ही झान डिनर पर जाने से मैनेजर को मना करता है, तो मैनेजर झान से कहता है कि उसका डिनर पर होना ज़रूरी है क्योंकि ये प्रपोजल उसी का है। तो झान मना करने की कोशिश करते हुए कहता है कि प्रपोजल पर सब ने काम किया है। तो झान के कोलीग्स फौरन बोल पड़ते हैं कि उन सब ने तो बस झान का साथ दिया था, पर प्रपोजल तो उसी का था, इसलिए झान को अपने डिवीज़न के लिए डिनर पर चलना ही होगा। और वैसे भी वहाँ डिनर पर दोनों डिवीज़न्स के काफ़ी सारे लोग होंगे, तो मिस्टर सीईओ को जान का चेहरा याद भी नहीं होगा। सबकी बातें सुनकर भारी मन से जान डिनर पर जाने के लिए हाँ कह देता है। वहीं रेस्टोरेंट में पहुंचकर जान थोड़ी राहत की सांस लेता है क्योंकि उसकी सीट मिस्टर वोंग की सीट से काफ़ी दूरी पर थी। लेकिन जैसे ही वहाँ जान थोड़ा रिलैक्स होकर अपना ड्रिंक एंजॉय करने लगता है, एक लड़की आकर जान के करीब आने की कोशिश करती है। दरअसल जब से जान ने वोंग ग्रुप में काम करना शुरू किया था तब से ही यांगजी ने जान को चेस करना शुरू कर दिया था, पर जान और आचिंग दोनों ही यांगजी को पसंद नहीं करते थे क्योंकि इनोसेंट दिखने वाली यांगजी दरअसल में एक कनिंग और अनोइंग लड़की थी।
यांगजी को अपने पास बैठा देख झान चिढ़कर पूछता है कि वो उसके पास क्यों बैठी है, तो यांगजी कहती है कि वो सिर्फ झान के साथ ही बैठना चाहती है। लेकिन झान यांगजी पर कोई भी ध्यान न देकर अपने ड्रिंक को एंजॉय करने लगता है, बिना इस बात पर ध्यान दिए कि किसी की आंखें हर पल बस उसे ही देख रही थी। झान का चेहरा अल्कोहल की वजह से लाल हो रहा था, जिसकी वजह से वो दो आंखें झान के चेहरे से हट ही नहीं पा रही थी। जब तक डिनर पार्टी खत्म हुई, झान और आचिंग दोनों ही ड्रंक हो चुके थे। तभी उन दोनों का एक दोस्त उन्हें घर ड्रॉप करने के लिए ले जाने लगता है, लेकिन यांगजी आकर स्टीवन से कहती है कि वो झान को घर ड्रॉप कर देगी क्योंकि उसका और झान का घर सेम रास्ते पर पड़ता है, जिसे मानकर स्टीवन झान को यांगजी के साथ छोड़कर आचिंग को अपने साथ ले जाता है। वहीं यांगजी इस मौके का पूरा फायदा उठाने का सोचकर झान को सहारा देकर उसके कार की तरफ ले जाने लगती है। तभी झान अचानक ड्रंक हालत में यांगजी को अपने पास नोटिस करके पूछता है कि वो उसके साथ क्यों है, जिस पर यांगजी एक इविल स्माइल के साथ कहती है कि उसे झान बहुत थका हुआ लग रहा है, इसलिए वो उसे पास के होटल में रेस्ट करवाने ले जा रही है, जिस पर झान स्माइल के साथ ओके कहता है। लेकिन झान ड्रंक हालत में यांगजी से खुद को छुड़ाकर रोड की साइड पर एक बेंच पर बैठकर हंसने लग जाता है, जिसे देख यांगजी उसका हाथ पकड़कर अपने साथ ले जाने के लिए खींचने लगती है। उसे छोड़ो। अचानक से ये आवाज़ सुनकर यांगजी घबरा जाती है और जैसे ही पीछे मुड़कर देखती है तो वो इंसान अपने गंभीर आवाज़ में आगे कहता है, मैं उसे घर छोड़ दूंगा। उस इंसान को अपने सामने देख यांगजी की आंखें हैरानी से बड़ी हो जाती है और वो कांपती आवाज़ में कहती है, मिस्टर मिस्टर वोंग। वहीं अगले दिन सूरज की किरणें रूम के कर्टन से छनकर झान की आंखों पर पड़ रही थी, जिसकी वजह से झान धीरे से अपनी आंखें खोलकर उस अनजान कमरे की हर चीज़ को देखकर समझने की कोशिश करता है और वो जैसे ही अपनी बाहें स्ट्रेच करता है, उसकी आंखें हैरानी से खुली की खुली रह जाती है जब उसे अपने पास सीईओ वोंग सोया हुआ मिलता है, जिसे देखते ही झान मन में चीख पड़ता है, ओ माय गॉड, हे भगवान, ये क्या गड़बड़ कर दी मैंने। तभी झान खुद पर नजर डालता है तो वो शर्टलेस था, जिसे देखते ही झान फौरन अपने मुंह को अपने दोनों हाथों से कवर कर लेता है। फिर धीरे धीरे अपने ऊपर से ब्लैंकेट हटाकर अपने लोअर पार्ट को देखकर थोड़ा रिलीव्ड फील करता है जब वो खुद को पैंट पहने हुए देखता है, जिसके बाद झान चुपचाप उस कमरे से बाहर निकलता है। फिर पूरे पंद्रह मिनट लगाकर फाइनली रास्ता ढूंढकर उस आलिशान मेंशन से निकल पाता है और मेंशन से बाहर आकर फौरन टैक्सी करके वहां से चला जाता है। अपने घर से फ्रेशन अप होने के बाद ऑफिस पहुंचकर भी झान बहुत परेशान था। वो टेबल पर अपना सिर रखकर कंप्यूटर कीबोर्ड पर अपना हाथ चलाकर अपना काम करते हुए सोचे जा रहा था कि आज उसका करियर इस कंपनी में खत्म होने वाला है और उसे तो याद भी नहीं आ रहा था कि आखिर बीती रात को हुआ क्या है।
तभी जान का मैनेजर आकर जान को कहता है कि सीईओ वोंग उसे ऑफिस में बुला रहे हैं, जिसे सुनते ही जान का चेहरा पीला पड़ जाता है और मिस्टर वोंग के ऑफिस की तरफ बढ़ते हुए वो सोचे जा रहा था कि क्या सीईओ वोंग उसे जॉब से निकालने वाले हैं या मार ही डालने वाले हैं, और आखिर वो उनके घर पहुंचा कैसे। यीबो के केबिन का डोर नॉक करके जान यीबो से अंदर आने का परमिशन पाकर जैसे ही रूम में एंटर करता है, अपनी डर से कांपती हुई आवाज़ में पूछता है, सीईओ वोंग, आपने मुझे बुलाया है? जिस पर यीबो उसे वहां बैठने को कहता है और जान कांपता हुआ चुपचाप वहां सोफे पर जाकर अपना सिर नीचे झुकाकर बैठ जाता है। ठीक दस मिनट के बाद फाइनली सीईओ वोंग अपनी सीट से उठकर जान के पास सोफे के करीब आकर पूछता है, क्या तुम्हें याद है कि कल रात क्या हुआ था? वो सर, वो वो मुझे याद नहीं। जान हिचकिचाते हुए स्माइल के साथ जवाब देता है, जिसे सुनते ही यीबो जान से पूछता है कि फिर वो उसके घर से सुबह चुपचाप भाग क्यों गया था। यीबो का ये सवाल सुनते ही जान डर से कांपने लगता है और कोई जवाब नहीं दे पाता। वहीं जान को कुछ भी कहने का मौका ना देते हुए यीबो आगे सवाल करता है, क्या तुम्हारी बॉडी ठीक है? यीबो का ये सवाल पूरा होते ही जान अपने दोनों हाथों से अपना मुंह कवर कर लेता है और वो सोचने लगता है कि आखिर ऐसा क्या हुआ होगा जो आज सुबह वो दोनों ही शर्टलेस थे। और ये सोचते हुए ही जान अपने मुंह से अपना हाथ हटाता है और उसका पूरा चेहरा शर्म से लाल हो जाता है। जान अपने ख्यालों में रहते हुए ये ध्यान भी नहीं दे पाया था कि उसके सीईओ की नज़रें उसके लाल हो चुके गाल से होते हुए उसके पिंक लिप्स और उस लिप्स के नीचे मोल पर आकर रुक गए थे। तभी यीबो पूछता है कि जान सॉरी क्यों फील कर रहा है, क्या उसे कुछ याद है? जिस पर जान हेजिटेशन के साथ ना कहता है। जान का जवाब सुनकर यीबो उसे वापस जाकर अपना काम करने को कहता है। यीबो की बात सुनते ही जान एक राहत की सांस भरकर जल्दी में यीबो को बोकर के जैसे ही केबिन से बाहर निकलकर एलिवेटर की तरफ जाता है, किसी से बुरी तरह से टकरा जाता है और अपने पैनिक स्टेट में ही सामने वाले से कहता है, सॉरी सॉरी, आप ठीक तो हो ना? सॉरी मैं जल्दी में था। ये कहकर जान वहां से चला जाता है। जान के लिए वो सिर्फ सात सेकंड्स का एक छोटा सा पल था जिसमें वो किसी से टकराया था, पर उस आदमी के लिए वो सबसे लंबे सात सेकंड्स थे जो उसके लिए स्लो मोशन में बीते थे, जिसमें उसने जान के चेहरे की हर एक खूबसूरती को नोटिस किया था कि वो कितना ब्यूटीफुल है। हेलो भाई, वो आदमी यीबो के केबिन में जाकर यीबो से कहता है, जहां यीबो अपने सामने अपने छोटे भाई डेरन वोंग को देखकर पूछता है कि वो कनाडा से कब वापस आया और कनाडा में अब सब कैसा है, जिस पर डेरन बताता है कि वो मॉर्निंग में ही वापस आया है। जिसके बाद डेरन यीबो को सब बताता है कि उसने कनाडा में क्या किया और कनाडा में सब कुछ कैसा चल रहा है।
जिसके बाद दोनों भाई बहुत सारी बातें करते हैं। वहीं दूसरी तरफ झान जैसे ही अपने वर्क स्टेशन पर वापस आता है, उसे उसके कोलीग्स घेर लेते हैं और आचेंग फिक्र करते हुए पूछता है कि क्या वो ठीक है, जिस पर झान उदास चेहरे के साथ कहता है कि वो ठीक नहीं है, बिल्कुल ठीक नहीं है। झान का जवाब सुनते ही सारे के सारे दुखी होते हुए एक गहरी सांस भरते हैं और ये सोचते हैं कि शायद उनका सीईओ झान के साथ बहुत क्रूअल रहा होगा और उसकी सैलरी डिडक्ट कर ली होगी, लेकिन कोई भी झान से कुछ नहीं कहता। वहीं लंच टाइम पर यांगजी आकर झान को लंच पर चलने को कहती है, पर झान ऑलरेडी इतना परेशान था कि वो यांगजी से और परेशान होना अफोर्ड नहीं कर सकता था, इसलिए वो स्माइल के साथ यांगजी को कहता है कि वो किसी और के साथ लंच करने का प्रॉमिस कर चुका है। पर यांगजी झान का पीछा नहीं छोड़ती और झान का पीछा करते हुए जैसे ही एक खाली कॉरिडोर में पहुंचती है, झान को धक्का मारकर दीवार के सहारे खड़ा करके अपने दोनों हाथों के बीच में फंसा लेती है। वहीं यांगजी के इस सडन एक्शन को देखकर झान बुरी तरह से घबराकर यांगजी को तमीज से पेश आने को कहता है, क्योंकि अब वो यांगजी से परेशान हो रहा था। वहीं यांगजी को भी झान के बिहेवियर पर गुस्सा आ रहा था कि वो यांगजी को इग्नोर करने की कोशिश कर रहा है। झान यांगजी को समझाते हुए डर ही रहा था कि कोई वहां आकर उन्हें इस पोजीशन में देखकर कहीं गलत ना समझ बैठे। तभी कॉरिडोर के कॉर्नर से एक फिगर उनकी तरफ आने लगती है और वो फिगर उन दोनों को इस पोजीशन में देखकर अपने ही जगह पर फ्रोज खड़ी रह जाती है। और यांगजी जैसे ही उस फिगर की तरफ देखती है, डर से कांपते हुए कहती है, सी सी ई सीईओ वोंग। यांगजी इससे पहले आगे कुछ कह पाती, यीबो अपनी कोल्ड टोन में कहता है, ऑफिस प्रीमाइसिस में मेकआउट करना मना है। और ये कहकर यीबो अपने कोल्ड एक्सप्रेशंस के साथ वहां से चला जाता है। यीबो के जाते ही झान गुस्से में चिल्लाते हुए यांगजी से कहता है कि उसकी वजह से अब सीईओ उसे गलत समझेंगे और आज के बाद यांगजी झान से दूर रहे। ये कहकर झान वहां से चला जाता है और यांगजी अपनी ही जगह पर हैरानी से खड़ी रह जाती है, क्योंकि झान आज तक किसी पर भी नहीं चिल्लाया था और यांगजी ने सोचा भी नहीं था कि झान उस पर इस तरह से चिल्ला देगा। वहीं ऑफिस आवर्स के बाद झान कंपनी के बाहर से ऑनलाइन टैक्सी बुक करने के लिए खड़ा था, क्योंकि लास्ट नाइट उसकी कार रेस्टोरेंट पार्किंग में रह गई थी। तभी अचानक एक एक्सपेंसिव स्पोर्ट्स कार उसके सामने आकर रुकती है और जैसे ही कार की विंडो ग्लास नीचे होती है, वहाँ यीबो का हैंडसम चेहरा दिखता है, जो झान को इंटेंस नज़रों से देखे जा रहा था। वहीं झान भी अपनी नज़रें यीबो से हटा ही नहीं पा रहा था। ठीक पाँच मिनट एक दूसरे को देखते रहने के बाद यीबो सिर्फ दो शब्द कहता है, कम इन।
जिसे सुनते ही झान हैरान चेहरे के साथ अपनी तरफ इशारा करते हुए पूछता है कि क्या सीईओ उसे कह रहे हैं? और ये सवाल करते हुए झान मन में ही भगवान से शिकायत करते हुए पूछे जा रहा था कि इतना सब कुछ होने के बाद भी अभी और क्या होना बाकी है। वहीं झान कंफ्यूज नज़रों से यीबो को देखे ही जा रहा था और उसे लग रहा था कि उसके दिमाग का ऑक्सीजन कम हो रहा है और वो कुछ सोच भी नहीं पा रहा। लेकिन तभी झान को स्टैचू की तरह खड़ा देख यीबो कार से बाहर आकर झान का हाथ पकड़कर उसे पैसेंजर सीट पर बैठा देता है और खुद वापस ड्राइवर सीट पर आकर बैठते ही झान का क्यूट घबराया हुआ चेहरा देखकर यीबो झान से स्माइल के साथ उसके घर का एड्रेस पूछता है। तो खुद को संभालते हुए झान कहता है कि वो अपने कार को पिक करने रेस्टोरेंट जा रहा था। झान जैसे ही अपने रेस्टोरेंट वाली बात पूरी करता है, उसको मॉर्निंग का सीन याद आ जाता है जब वो सीईओ वोंग के बेड पर सोकर उठा था और ये याद आते ही झान ब्लश करने लगता है, जिसे देख यीबो के चेहरे पर भी एक हल्की सी स्माइल आ जाती है। जिसके बाद यीबो झान को रेस्टोरेंट के पार्किंग एरिया में लेकर आता है और झान कार से बाहर आ जाता है, जिसके पीछे यीबो भी कार से बाहर आ जाता है। झान यीबो को बो करके थैंक यू कहता है और जैसे ही वहां से पलटकर अपनी कार की तरफ जाने लगता है, यीबो उसे रोक देता है। यीबो की आवाज़ सुनकर झान अपनी ही जगह पर रुककर जैसे ही यीबो की तरफ पलटता है, यीबो पूछता है कि क्या झान ये जानना नहीं चाहता कि कल रात क्या हुआ था? यीबो की बात सुनकर न जाने कहाँ से हिम्मत पाकर झान हाँ कहता है और झान का हाँ सुनते ही यीबो स्माइल के साथ झान की तरफ बढ़ने लगता है और झान अननोइंगली पीछे हटने लगता है, जहां पीछे हटते हटते अचानक झान की बैक कार पर लग जाती है और यीबो उसे अपने दोनों हाथों के बीच में फंसा लेता है। यीबो को ऐसा करता देख झान कांपती आवाज में कहता है, सर सर। तभी यीबो झान की तरफ झुककर उसके कान में धीरे से झान का नाम लेता है, शाओचा। झान जिसके कान बहुत सेंसिटिव थे, अचानक यीबो की आवाज़ और सांसों को अपने कान पर महसूस करके पैनिक होते हुए फौरन यीबो की तरफ मुड़ता है, जिसकी वजह से उसका फोरहेड यीबो के फोरहेड से टकरा जाता है और यीबो पेन में दो कदम पीछे हटकर अपना सिर पकड़ लेता है। वहीं झान भी अपना सिर पकड़े यीबो को सॉरी कहकर रिस्पेक्टफुली बो करके फौरन अपनी कार में बैठकर वहां से भाग जाता है और यीबो सिर्फ अपना सिर पकड़े झान को वहां से जाते हुए देखता रहता है। तो गाइज, आज का ये वीडियो एक्सप्लेनेशन मैं यहीं रोकती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सबको आज का ये वीडियो एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा। इसलिए आप सब प्लीज़ मुझे अपने कमेंट्स करके बताइएगा कि आप सबको इस एफएफ का ये फर्स्ट पार्ट कैसा लगा और अगर आप सबको इस एफएफ का ये फर्स्ट पार्ट एक्सप्लेनेशन पसंद आया हो तो प्लीज़ अपने लाइक ज़रूर दीजिएगा और जो कोई भी इस चैनल पर नए आ रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
तो आज के लिए बस इतना ही। मैं जल्द लौटूंगी नेक्स्ट वीडियो एक्सप्लेनेशन के साथ। तब तक के लिए बाय।